हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग देख सकते हो rampage double incubator आ चुका है और इसमें M10 की स्किन जो आई हुई है बहुत ही खतरनाक M10 की स्किन आई हुई है। चार स्किन है, मैं आप लोग को बताऊंगा कि इन चारों में से बेस्ट कौन सी है, कौन सी लेना चाहिए आप लोगों को। तो सीधे चलते हैं यहाँ पे M10 के इंक्यूबेटर में, आप लोग देख सकते हो। अब मैं आप लोग को बारी बारी से बताऊंगा कि इनमें से बेस्ट कौन सी है, आप लोगों के लिए कौन सी आपको लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले नीचे से शुरू करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दो दो स्टोन और एक ब्लूप्रिंट में ये वाली निकल रही, damage plus reload speed minus और मैगजीन डबल प्लस। तो ये कुछ खास नहीं है। सेकेंड नंबर पर बात करते हैं हरी वाली की, और जो ग्रीन कलर की है, तीन स्टोन और एक ब्लूप्रिंट, रेट ऑफ फायर इसमें प्लस है, रेंज डबल प्लस है, रीलोड स्पीड इसमें भी माइनस है, तो ये भी कोई ख़ास स्किन नहीं मुझे लगी। तीसरे नंबर पे बात करते हैं येलो वाली की। यहाँ पे पाँच स्टोन और दो blueprint, damage double plus, range plus और एक्यूरेसी माइनस। लेकिन जो सबसे टॉप की मॉडल है, rate of fire double plus, reload speed plus, तो रीलोड स्पीड प्लस होने की वजह से ये वाली गन स्किन सबसे तगड़ी गन स्किन है दोस्तों, क्योंकि M10 reload होने में टाइम लेती है और इसमें रीलोड स्पीड प्लस की गई है, इसलिए ये स्किन बहुत ही तगड़ी है रीलोड स्पीड प्लस होने की वजह से। जो लोग M10 से खेलते हैं वो ये वाली गन निकाल सकते हो दोस्तों। यहाँ से तीन ब्लूप्रिंट, आपका डायमंड बहुत खर्च होगा, ढाई हज़ार तीन हज़ार डायमंड मान के चलिए कि लग जाएंगे आपके इसको निकालने में दोस्तों। और अगर आप सस्ते में निपटना चाहते हो, अगर आपके पास एक ब्लूप्रिंट है तो आप ग्रीन वाली ले सकते हो। ग्रीन वाली ठीक ठाक है, ग्रीन वाली ले सकते हो, अच्छी लग रही है ग्रीन वाली देखने में भी। तो अगर आप सस्ते में निपटना चाहते हो, एक ब्लूप्रिंट आपके पास है, ग्रीन वाली आप लोग ले सकते हो। और M60 का भी इंक्यूबेटर इसमें आया हुआ है, इसमें इंक्यूबेटर जो M60 का है उसमें जो चाहो आप लो। इंक्यूबेटर आपको कौन सा अच्छा लगा इसमें से मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।